अगला स्टॉक हमारी तरफ से IRCTC का रहेगा। अगर आप देखें तो अनलॉक की जो थीम को प्ले करने का मेरे ख्याल से सबसे बेहतर स्टॉक है। चार वर्टिकल्स, चाहे वो टिकट के हो, केटरिंग के हो, रेल नीर के हो या ट्रैवल एंड टूरिज्म के हो, चारों से ही नंबर्स अच्छे आ रहे थे। जो टिकट की बुकिंग है वो प्राय प्राय 9 लाख पर डे की हो गई, जो कि प्री कोरोना लेवल्स की है। और मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में जब पूरी तरीके से अनलॉक हो जाएगा तो एक बहुत अच्छा अपमूव यहाँ से भी देखने को मिलेगा। हालांकि मार्च के लोस से तो लगभग दुगने से भी ज़्यादा हो गया है, बट मैं समझता हूँ यहाँ से भी बहुत अच्छा अपमूव हो सकता है। छोटी अवधि में हमारा अंदाज़ है कि ये तीन हज़ार रुपये तक जा सकेगा और थोड़ी सी लंबी अवधि माने इस जन्माष्टमी से अगले जन्माष्टमी तक तक ली जाए तो मैं छत्तीस सौ रुपये के टारगेट मानकर चल सकता हूँ। कंपनी डेट फ्री है, एक तरीके से मोनोपोली बिजनेस है। ई कॉमर्स में कहा जाए तो हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनी है और कुछ दिनों पहले तक जो इस पे ओ एफ एस का एक तलवार लटक रही थी वो भी अब लगभग पीछे छूट चुकी है। मैं समझता हूँ सारे पायदान पर एक बार एकदम खरी उतरती है, तो यहाँ पे बिल्कुल खरीदारी करनी चाहिए।
और अच्छी है, वो 500 ग्राम का मक्खन अब 100-100 ग्राम के पैकेट में मिलेगा आपको। तो इसने स्टॉक स्प्लिट भी अनाउंस कर दिया है, उसका भी फायदा मिलने वाला है। सुदीप।